हेलो बच्चों, Chouhaniya Education चैनल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम लर्निंग आउटकम्स आधारित लर्निंग गैप सामग्री विषय हिंदी कक्षा चौथी के अंतर्गत खंड आ 2022 और 23 के लिए यह ब्रिज कोर्स लर्निंग आउटकम H301 कहीं जा जा रही बात, कहानी, कविता आदि को ध्यान से समझाते हुए सुनते हैं और अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं। इसी के अंतर्गत H302 में कहानी, कविता को आदि को उपयुक्त उतार चढ़ाव, गति, प्रवाह और सही पुट के साथ सुनते हैं। पाठ्य सामग्री है कविता। इन इस कविता को पढ़ेंगे एवं इनके सारे प्रश्नों को हल करेंगे। इससे पूर्व अगर आपके द्वारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होती रहेगी। एवं वीडियो को लाइक एवं शेयर जरूर करें। बच्चों बच्चों हम देखेंगे पाठ्य सामग्री। कविता आओ भैया प्यारे भैया, मस्तक पर शुभ तिलक लगा दूं, रक्षा रक्षाबंधन की बेला में धागों का कंगन पहना दूं। युग युग जियो फलों फूलों तुम, जीवन भर मेरे भाई, राखी के इस शुभ अवसर पर यही कामना मैं लाई। जब तक रवि शशि करते विचरण, गंगा यमुना है साखी, तब तक रक्षा करे तुम्हारी बहना की प्यारी राखी। मेरी बहना प्यारी बहना, तुझे वचन मैं देता हूँ, जीवन भर अपनी बहना की रक्षा का प्राण लेता हूँ। दिन बीते सुख चैन भरे, रातों बीते आनंद भरी, रेशम की कोमल धागों में बहना की प्रीति भरी। बहना तेरी आन मान पर आँच न मैं आने दूंगा, इस प्यारी राखी के बदले जीवन भी अपना दे दूंगा। तो इस यह जो कविता है रक्षाबंधन से संबंधित कविता है। इसी के अंतर्गत अभ्यास देखेंगे बच्चों, हम शिक्षक छात्रों से प्रश्न करेंगे और उत्तर बताने के लिए प्रेरित प्रोत्साहित करेंगे। इसी रक्षाबंधन में कि रक्षाबंधन क्यों मनाया जाता है और रक्षाबंधन त्यौहार कैसा है आदि आदि प्रश्न बच्चों से पूछेंगे और उसका जवाब बच्चे बड़े आसानी से दे पाएंगे। इसी के अंतर्गत देखेंगे हम आ यह कविता किस त्यौहार से संबंधित है लिखिए। तो हमने जो पढ़ा कविता अभी, तो यह कविता रक्षाबंधन से संबंधित है। फिर ब क्या है इसमें, कविता में कौन सा भाव आया है लिखिए। कविता में प्रेम भाव आया है, ऐसा हम लिख देंगे। फिर इसके बाद सा है, निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखिए, जैसे रवि, सूरज, राखी, रक्षा सूत्र, मान, इज्जत, प्रण, कसम, आन, आबरू और बेला, समय। इस प्रकार से हम इन सब आ, शब्दों के अर्थ को लिख देंगे। फिर इसके बाद है अभ्यास दो, जिसमें है आ रक्षाबंधन का त्यौहार आप कैसे मनाते हैं लिखिए। तो रक्षाबंधन का त्यौहार हम हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं, जिसमें अपने शब्दों में बहुत सारे चीज़ लिख सकते हैं। अपने यहाँ पकवान जो बनते हैं, मिठाइयाँ आदि, नए नए कपड़े, तो इस प्रकार से खुशियों का त्यौहार है। अपने शब्दों में बच्चों आप और अधिक से अधिक लिख सकते हैं। इसके बाद देखेंगे इसी के अंतर्गत बा है, तो इसी प्रकार की कोई अन्य कविता कहानी लिखिए। तो आओ भैया प्यारे भैया, मस्तक पर शुभ तिलक लगा दे, रक्षा की बेला में धागों का कंगन पहना दूं। तो इस प्रकार से और भी जो आपको पसंद आए कविता वो लिख सकते हैं। इसके बाद देखेंगे शाह राखी का चित्र बनाकर रंग भरें, तो हम राखी का चित्र यहाँ पर बना लेंगे और उसमें रंग भर देंगे। तो इस तरह आप इसको तैयार कर लेंगे। इसके बाद मूल्यांकन एक इसमें है, जिसमें प्रश्न क्रमांक एक, आपको कौन सा त्यौहार सबसे अच्छा लगता है लिखिए। तो हमें रक्षाबंधन का त्यौहार अच्छा लगता है क्योंकि इस त्यौहार में बहन अपने भाई को रक्षा सूत्र बांधती है। इस प्रकार से लिख देंगे। प्रश्न दो है, सूर्य तथा नदी शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो देखिए यहाँ पर सूर्य को रवि और भास्कर भी कहते हैं, नदी को सरिता और दरिया भी कहते हैं। इस प्रकार से हम लिख सकते हैं। प्रश्न तीन देखेंगे, किसी अन्य कविता की चार पंक्तियाँ लिखी। तो मेरी बहना प्यारी बहना, तुझे वचन मैं देता हूँ, जीवन भर अपनी बहना की रक्षा का प्रण लेता हूँ। तो इस प्रकार से कविता लिख देंगे। प्रश्न चार है, इसी में बच्चों देखें हम, राखी बनाने के लिए आपको क्या क्या सामग्री चाहिए। तो राखी बनाने के लिए हमें सबसे पहले धागा, रेशम, गुड़िया, कुंदन, गोंद आदि सामग्री चाहिए। इसके बाद प्रश्न पाँच है, निम्न शब्दों के अर्थ लिखिए, जैसे मस्तक, कंगन, मान और साखी। तो मस्तक का सिर, कंगन का चूड़ी, मान का सम्मान और साखी का सहेली। तो इस प्रकार से हम इन प्रश्नों के उत्तर को हल कर लेंगे। आशा है बच्चों आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह आने वाली वर्कशीट को तैयार करने के लिए अभ्यास से अभ्यास को कंप्लीट करने के लिए वीडियो में बने रहें। धन्यवाद।